नमस्कार, आप देख रहे हैं N27 News. वक्त हो चुका है इस वक्त की बड़ी खबर जानने का। एक भोजपुरी एक्ट्रेस को मुंबई में हाई प्रोफाइल सेक्स रैकेट का संचालन करते हुए गिरफ्तार कर लिया गया है। इस रैकेट का भंडाफोड़ करने के लिए पुलिस ने एक फर्जी कस्टमर को भोजपुरी एक्ट्रेस के पास भेजा था। एक्ट्रेस ने उसे मॉडल्स दिखाकर पैसे लिए और पुलिस ने उसे गिरफ्तार कर लिया। जी हां, मुंबई पुलिस ने एक हाई प्रोफाइल सेक्स रैकेट का भंडाफोड़ किया। इस मामले में छापेमारी के बाद एक भोजपुरी एक्ट्रेस को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। पुलिस के मुताबिक सुमन कुमारी नाम की ये Bhojpuri actress high profile sex बता दें रैकेट में दलाल के तौर पर काम कर रही थी। कार्रवाई को मुंबई पुलिस की सोशल सर्विस ब्रांच ने अंजाम दिया है। पुलिस के मुताबिक उन्हें आरे कॉलोनी के इलाकों में रॉयल पाम होटल में सेक्स रैकेट की जानकारी मिली थी। पुलिस ने एक फर्जी कस्टमर सुमन कुमारी नाम की भोजपुरी एक्ट्रेस के पास भेजा। सुमन कुमारी ने उस फर्जी कस्टमर से डील की, जिसमें उसने हर मॉडल के 50 से अस्सी हजार रुपए मांगे। सुमन कुमारी ने पुलिस के फर्जी कस्टमर को आरे कॉलोनी में स्थित रॉयल पाम होटल भेज दिया। यह मॉडल्स पहले से मौजूद थी। इस दौरान पुलिस ने मौके पर ही पैसे लेते हुए सुमन कुमारी को गिरफ्तार कर लिया। होटल से तीन मॉडल को भी रेस्क्यू किया गया। पुलिस के मुताबिक सुमन कुमारी एक भोजपुरी एक्ट्रेस है जो कस्टमर्स को मॉडल सप्लाई करती है। ये मॉडल फिल्मों में करियर बनाने के लिए मुंबई आई थी। स्ट्रगल के दौर से गुजर रही इन मॉडल्स को पैसे की जरूरत थी। सुमन कुमारी ने बता दें इनसे कांटेक्ट कर उन्हें देह व्यापार के लिए मजबूर किया। बता दें हाई प्रोफाइल सेक्स रैकेट में दलाल की भूमिका निभा रही एक्ट्रेस सुमन कुमारी ने कई भोजपुरी फिल्में भी की है। सुमन ने लैला मजनू के अलावा बाप नंबरी बेटा दस नंबरी जैसी भोजपुरी कॉमेडी शो की है। इसके अलावा एक्ट्रेस बूम ओटीटी चैनल पर भी काम कर चुकी है। वहीं आपको बता दें मुंबई पुलिस की सोशल सर्विस ब्रांच ने एक्ट्रेस को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस की जांच के मुताबिक सुमन कुमारी छह साल से मुंबई में रह रही है, लेकिन वो इस सेक्स रैकेट के कारोबार में कब से है इसकी जानकारी फिलहाल नहीं मिल पाई है। अभी के लिए इतना ही। ऐसे ही तमाम अपडेट से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए N27 News.
आप देख रहे हैं N27 News, पकड़ हर खबर पर।